Aadhar Study YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों 25 नवंबर 2019 को Food Safety Officer का एग्ज़ाम हुआ है। इस Video में हम इस पेपर की Answer Key और कुछ क्वेश्चंस है जो डिलीट हो सकते हैं, वो क्वेश्चंस बताने वाले हैं और इस एग्ज़ाम की कट ऑफ क्या जाने वाली है वो इस Video में हम बात करेंगे। तो अंत तक इस Video में बने रहिए। तो दोस्तों Answer Key के अनुसार जैसे पहला क्वेश्चन है कि सूक्ष्म जीवों का उपयोग होता है पर्यावरण प्रदूषकों में, तो इसका जैवोपचारण है। दूसरे क्वेश्चन का आंसर है, थर्ड आंसर है इसका। तीसरा, लैक्टोफेरिन जीन का उपयोग दोस्तों गाय में किया गया है। और और चौथे क्वेश्चन का आंसर जैवा जैवावर्धन बायोमैग्निफिकेशन है। पांचवा क्वेश्चन, जयपुर टोंक अजमेर दौसा, ये थ्री ए अर्ध शुष्क पूर्वी मैदान जलवायु खंड के अंतर्गत आते हैं। कृषि वानिकी पद्धति में ऑप्शन तीन के अनुसार कृषि वन चारागाह पद्धति में फसलें सम्मिलित है। क्वेश्चन सातवां जो है उसमें मूंगफली की झुमका प्रकार की किस्म गिरनार टू है। मानक विचलन का सूत्र फर्स्ट ऑप्शन के दिए गए अनुसार है। मांग और मूल्य में संबंध ऋणात्मक संबंध है दोस्तों। प्याज की कौन सी किस्म सफेद रंग के कंदों का उत्पादन करती है, तो ये भीमा सुब्रा है। अर्का रक्षक टमाटर की किस्म है। और 2017-18 के अनुसार भारत में दूध उत्पादन 170 से 180 मिलियन टन है। पंतरागिनी किस्म मेथी की है। सरसों से संबद्ध परजीवी खरपतवार ओराबेंकी है। आम में स्पंजी उत्तक से संबंध संवेदनशील किस्म अल्फांजो है। भारत में दूध का सर्वाधिक उपयोग घी बनाने में किया जाता है, अट्ठाईस परसेंट उपयोग होता है दूध का घी बनाने में। गाय की गर्भावधि 280 से दो दिन होती है और नवजात बछड़े को खीस पिलाने की दर दोस्तों शारीरिक भार का 10 प्रतिशत है। साधारण मक्खन को पोर्चमेंट पेपर में पैक किया जाता है। रक्तस्रावी सेप्टीमिया का प्रेरक कारक पेस्टूरिला मेल्टोसिडा है। इसबगोल का वजन, इसबगोल के वजन के अनुसार भूसी और बीज का अनुपात 25 अनुपात पिछहत्तर है। राजस्थान प्रति व्यक्ति दूध उपलब्धता में भारत में तीसरे स्थान पर है। एफएसएसएआई अधिनियम संसद में जारी करने की और लागू करने की तिथि 2006 और 2011 है, तो इसका सही आंसर दो है। गलत तरीके से दवाई देने पर जानवरों में डेवेंची न्यूमोनिया होता है। फल भंडारण हेतु पोटेशियम परमैंगनेट का उपयोग इथाइलिन मार्जक के रूप में किया जाता है। भारतीय खाद्य संरक्षा एवं मानक अधिनियम 2006 में 101 धाराएं हैं। कशाघात क्रीम में वसा की मात्रा 30 से 40 परसेंट होती है। उपभोक्ताओं के स्वास्थ्य पर लाभकारी प्रभाव डालने वाले जीवाणु को प्रोबायोटिक कहते हैं। और दोस्तों अगला प्रश्न है, मानकों के आधार पर फल पानक में कम से कम फलों का रस और गुदा होना चाहिए, वो है 20 से 30 परसेंट। वार्षिक औद्योगिक सर्वेक्षण के अनुसार सबसे ज्यादा आंध्र प्रदेश में पंजीकृत एवं अधिनियमित खाद्य प्रसंस्करण इकाइयाँ हैं। लाल अम्लीय अम्लों के लिए आर इनेमल डिब्बा डिब्बों का प्रयोग किया जाता है। फल एवं सब्जियों की कटी हुई सतह पर भूरापन आने का कारण फिनोल्स का ऑक्सीकरण है। दोस्तों, अगला क्वेश्चन है 2017-18 के अनुसार भारत में किस राज्य में सबसे ज़्यादा ताजी सब्ज़ियाँ उगाई जाती है? तो ये पश्चिमी बंगाल है। भोजन के परिरक्षण हेतु सोडियम बेंजोइट का उपयोग होता है। दुर्गीकरण के पुरावशेष दोस्तों बालाथल में मिले हैं और प्राचीन जुते हुए खेत के अवशेष पाक हड़प्पा युगीन सभ्यता में संस्कृति में प्राप्त हुए हैं। और तारागढ़ का निर्माण वरसिंह ने करवाया है। युआन चुआंग उल्लेखित पोलियोएतो लो के रूप में किस स्थान के रूप में पहचान गई तो ये भीनमाल है। एगमार्क अधिनियम उन्नीस ये विपणन एवं निरीक्षण निदेशालय के अंतर्गत आता है। निम्न में से कौन क्लाइमेटिक फल? तो दोस्तों इसका आंसर एवोकाडो है। राजपूतों की विदेशी विदेशी उत्पत्ति का मत सर्वप्रथम कर्नल जेम्स टोड ने दिया। दोस्तों इसमें विंसेंट स्मिथ ने भी ये मत दिया है, लेकिन सर्वप्रथम कर्नल जेम्स टोड ने दिया है। दोस्तों ये वाला क्वेश्चन है, ये जहाँ तक हो सकता है डिलीट होने वाला क्वेश्चन है, क्योंकि समर्थदास चारण ने राजस्थान समाचार पत्र का प्रकाशन अठारह में किया था, बल्कि इसका ऑप्शन अठारह दिया है। तो ये क्वेश्चन डिलीट होने वाला क्वेश्चन है। अब देखते हैं आरपीएससी क्या आंसर निकालती है इसका। दोस्तों ऐसे ही अगला क्वेश्चन है, शेखावाटी में किसानों को अपने अधिकार के लिए संघर्ष करने हेतु भरतपुर के किस व्यक्ति ने प्रेरित किया? तो वो देशराज है। जगत काव्य के रचयिता रघुनाथ है। राजस्थान में डडीकर शैलकला पूरा स्थल अलवर में प्राप्त है। 1903 एवं 1911 में आयोजित दिल्ली दरबार में उदयपुर के महाराणा फतेह सिंह ने भाग नहीं लिया। याद करो इसमें चेतावनी रा चुंगटिया कविता इसी से संबंधित है। चूरू में सर्वहितकारिणी सभा की स्थापना 1907 में स्वामी गोपालदास ने की है। भारत संघ में अधिमिलन पत्र पर हस्ताक्षर करने वाले राजस्थान के प्रथम शासक बीकानेर के सादुल प्रथम है, सादुल सिंह प्रथम है। और उनचासवां क्वेश्चन है दोस्तों, इसमें पहला कथन असत्य है। यहाँ पर गोविंद गुरु का जन्म पालपट्टा में नहीं बांसिया ग्राम में हुआ है, तो ये क्वेश्चन, ये ऑप्शन गलत है इसका। एक ही आंदोलन का प्रमुख उद्देश्य किसानों को भारी लगान एवं अन्यायपूर्ण बेगार से मुक्त करवाना है। त्रिकुटाकृति का निन्यानवे बुर्जों वाला दुर्ग जैसलमेर का दुर्ग है। कछवाहा राजवंश की प्रथम राजधानी, दोस्तों ये वाला क्वेश्चन भी बड़ा संशय वाला क्वेश्चन है। इसमें कई बुक्स में इसका आंसर आमेर लिखा है तो कई बुक्स में दौसा लिखा है। तो देखते हैं Answer Key में क्या आता है, आरपीएससी क्या इसका आंसर देती है। अगला क्वेश्चन है, स्वतंत्रता प्राप्ति के समय राजस्थान का क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ी रियासत मारवाड़ थी। स्वामी दयानंद सरस्वती द्वारा किस वर्ष में उदयपुर के एक सामाजिक संस्था परोपकारिणी सभा की स्थापना की? तो इसका आंसर अठारह है।
दोस्तों, ये वाला क्वेश्चन भी बड़ा संशय का क्वेश्चन है, इसमें किस लोक देवता की पत्नी सती नहीं हुई है? तो दोस्तों, कई किताबों में इसका आंसर तेजाजी है और कई किताबों में इसका आंसर हड़बुजी है। तो ये भी देखते हैं क्या आंसर आता है इसका। रकबुद्दीन, साबुद्दीन, रसीद, कासिम, ये सभी बीकानेर शैली से संबंधित चित्रकार है। मेवाड़ी भाषा में योग सूत्र, भागवत गीता एवं सांख्यकारी ग्रंथों की रचना दोस्तों शिवदास ने की है और मौर्यकालीन बौद्ध स्तूप के पुरावशेष बैराठ में प्राप्त हुए। निम्बार्क संप्रदाय की प्रमुख पीठ सलेमाबाद में है। दोस्तों धोलीधूम ग्राम जो है वो लालदासी संप्रदाय से संबंधित है। दामना आभूषण जो है वो अंगुली में पहना जाता है। चित्तौड़गढ़ में का कुंभ स्वामी मंदिर, दोस्तों ये कुंभ श्याम मंदिर है और ये विष्णु को, ये विष्णु को समर्पित है। और जलागीत जो है वो वर की बारात का डेरा देखने जाने, जाते समय स्त्री द्वारा गाया जाता है। और जो चौसठ नंबर का क्वेश्चन है, इसका फ़र्स्ट आंसर सही है। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, आउवा का कामेश्वर मंदिर एक गुर्जर प्रतिहार कालीन मंदिर है और ख्याल के जयपुर घराने के प्रवर्तक मनरंग है। राजस्थान में अरावली का कौन सा भाग सर्वाधिक वर्षा प्राप्त करता है? तो बड़ा आसान क्वेश्चन है, दक्षिण है ये। निम्न में से कौन सा कृषि जलवायु प्रदेश सर्वाधिक वर्षा प्राप्त करता है? तो ये ऑप्शन तीन के अनुसार फोर्थ बी से फिफ्थ है। India state of forest report के अनुसार बाड़मेर में सबसे ऋणात्मक, सबसे अधिक ऋणात्मक परिवर्तन हुआ है। झालावाड़ से बीकानेर को सीधी ओर जाने पर हाड़ौती पठार, बनास बेसिन और मध्य अरावली क्रम में आते हैं। और सर्वोच्च शिखर, निम्न में सर्वोच्च शिखर तारागढ़ है, ये सभी मध्य अरावली की चोटियाँ हैं। दोस्तों, बेहतर नंबर का क्वेश्चन है, जल संवर के चुनाव में किस मानदंड का सर्वाधिक महत्व दी जाती है? तो इसका ऑप्शन फोर्थ सही आंसर है। और अगला प्रश्न है, हाल ही में वन विभाग में राजस्थान के गोडावण के अंडे सेने के लिए, अंडे सेने के लिए wild life institute of India Dehradun का, देहरादून को ये सहयोग करार किया गया है। कृषि विभाग राजस्थान एवं मृदा वर्गीकरण अनुसार रेवरीना जो मृदा है वो दोस्तों इस पर बड़ा संशय ये बीकानेर में भी हो सकती है, जैसे गंगानगर में भी हो सकती है, दोनों जगह पर ये मृदा पाई जाती है। वैसे इसका सही आंसर बीकानेर हो सकता है। अगला प्रश्न है 2011 की जनगणना के अनुसार कौन से जिलों में समूह में सबसे कम महिला साक्षरता अंकित है? तो ये जालोर, सिरोही, जैसलमेर है। बनास नदी का उद्गम कुंभलगढ़ के नजदीक खमनोर की पहाड़ियाँ हैं। दोस्तों अगला जो सतहत्तर नंबर का क्वेश्चन है, इसका चौथा आंसर सही है। अठहत्तर नंबर का जो क्वेश्चन है, इसका फ़र्स्ट आंसर सही है। राजस्थान राज्य की नवीनतम वन नीति 2010 से प्रचलन में है और मेगा मेवाड़ शुगर मिल जो है वो उदयपुर में अवस्थित है। और दोस्तों ये इक्यासी नंबर का क्वेश्चन, इसका फ़र्स्ट आंसर सही है। बयासी नंबर का क्वेश्चन जो है वो इसमें आर स्वामीनाथन समिति जो है वो गरीबी से संबंधित नहीं है, ये किसानों से संबंधित है। तिरासी नंबर का क्वेश्चन जो है वो जो तिरासी नंबर के क्वेश्चन के अनुसार जो नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय द्वारा अनुमोदित राजस्थान का जो मेगा सोलर पावर परियोजना अवस्थित है वो फतेहगढ़ में है। दोस्तों, अगले प्रश्न के अनुसार सूती वस्त्र उद्योग से संबंधित बिरला कॉरपोरेशन नहीं है, ये सीमेंट से संबंधित है। नाथरा की पाल और मोरिजा बनोल क्षेत्र में लोयस्क की खाने हैं। राजस्थान का द्वितीय परमाणु ऊर्जा संयंत्र बांसवाड़ा में प्रस्तावित है। और सत्यासी नंबर का क्वेश्चन के अनुसार जो शांति बनाए रखने के लिए संयुक्त राष्ट्र द्वारा पदक सम्मानित किया गया है वो कमल शेखावत है। और अगले क्वेश्चन में राजस्थान ऊर्जा विकास निगम लिमिटेड के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है? तो ये तीसरा कथन है जो सही नहीं है। बायतू कासल कर्पूरी ये तेल व गैस के लिए प्रसिद्ध है। और नब्बे नंबर का क्वेश्चन है, भारत सरकार के खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय के सहयोग से green tech mega food park ये रूपनगढ़ अजमेर में है। और इक्यानवे नंबर का जो क्वेश्चन है वो उसका आंसर, थर्ड आंसर इसका सही है। बानवे नंबर के अनुसार माइकल क्रेमर और अभिजीत बनर्जी को अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया है। तिरानवे नंबर के क्वेश्चन में ये तांबा, सभी प्रकार का तांबा दोस्तों ये झुंझुनू में मदन कुदान में पाया जाता है। दोस्तों चौरानवे नंबर क्वेश्चन में पायल जांगीर जो है वो हिसला जिला अजमेर की है। और अगले प्रश्न में राजस्थान के मुख्य न्यायाधीश जो अभी सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश बनाए गए हैं वो मोहम्मद रफीक है। और छियानवे नंबर के क्वेश्चन का सही आंसर फ़र्स्ट है। दोस्तों योकोहामा जापान में जो एफएओ का कार्यालय है वो संपर्क कार्यालय है। दोस्तों ये अट्ठानवे नंबर का क्वेश्चन बड़ा कंफ्यूज करने वाला क्वेश्चन है। इसका सही आंसर फ़र्स्ट वाला होगा। इसमें केवल मात्र बी कथन सत्य है, क्योंकि फ़र्स्ट कथन में अहमद अली को इथोपिया का राष्ट्रपति बताया गया है, जबकि ये प्रधानमंत्री है। तो इसका सही आंसर बी है। बी कथन सत्य है इसका। आबू पर्वत में मुख्यतः ग्रेनाइट से निर्मित चट्टाने हैं और अभी अभी जो इलेक्शन हुए हैं वो महाराष्ट्र और हरियाणा में हुए हैं। और एनसीईआरटी एनसीईआरटी ने विद्यालय प्रधानों और शिक्षकों के लिए निष्ठा कार्यक्रम लॉन्च किया है। दोस्तों 102 नंबर का जो क्वेश्चन है उसका सही आंसर भूटान है। भूटान में रुपए कार्ड लॉन्च किया है। 25 सितंबर को ग्वालियर में मिग 21 क्रैश हुआ था और उस शहर को पहचानी जहाँ राजस्थान सरकार द्वारा सबसे बड़ा business incubator Bhamashah techno hub स्थापित किया गया तो ये जयपुर है। भारतीय प्रधानमंत्री और अमेरिका के राष्ट्रपति सितंबर 2019 में अमेरिका में मिले थे। राजस्थान का निम्नलिखित खिलाड़ियों में से निशानेबाजी से संबंधित यशा सिंह नहीं है। दोस्तों, अगला 107 नंबर का जो क्वेश्चन है, इसमें जो ये अधिनियम है, वो 13 फरवरी अठारह को लागू हुआ था और बीआईएस हॉलमार्क स्वर्ण तथा रजत उत्पादों से संबंधित है।
वर्तमान में राजस्थान के जेल महानिदेशक महेश चंद्र बैरवा है और चंद्रयान टू को 22 जुलाई को सतीश धवन केंद्र से लॉन्च किया गया था। 111 नंबर का क्वेश्चन के अनुसार ऑपरेशन सुदर्शन जो है वो सीमा सुरक्षा बलों के लिए है और 112 नंबर का जो क्वेश्चन है इसमें एसिटिक अम्ल का पीके मान 4.76 है। दो सौ अट्ठानवे केल्विन पर के डब्ल्यू का मान एक गुणा दस की घात माइनस सात होता है। द्वितीय कोटि की अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक की इकाई mole inverse litre second inverse है। सी एल एफ टू की आणविक ज्यामिति टी आकृति की होती है। दूध का पीएच 6.8 होता है। और दोस्तों ये जो 117 नंबर क्वेश्चन में जो अभिक्रिया दी गई है इसको फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया कहते हैं। गैमेक्सिन का सूत्र C six S six C L six होता है। दोस्तों 119 नंबर के क्वेश्चन का सही उत्तर फोर्थ है। दोस्तों 120 नंबर का जो क्वेश्चन है उसमें टिंडल अभिकर्मक जो है वो नाइट्रोसिल क्लोराइड होता है और पिने 121 नंबर क्वेश्चन में पिनेकोल का रासायनिक सूत्र जो है वो फर्स्ट आंसर में जो दिया गया है वो है। 122 नंबर क्वेश्चन का सही उत्तर एनहाइड्राइड है। दोस्तों अगले नंबर, अगला क्वेश्चन जो है उसके सही आंसर दो दो हो सकते हैं। अब देखा जाता है इसमें आरपीएससी किसको सही मानती है। इसमें सेकंड आंसर भी कई बुक्स में सेकंड आंसर को सही बताया, कई में फोर्थ को सही बताया। तो देखते हैं कौन सा आंसर सही होगा। 124 जो क्वेश्चन है उसमें वाटर एक्टिविटी का सीमांकन ए डब्ल्यू पॉइंट नाइन वन से अधिक होता है। थर्ड आंसर सही है इसका। अल्फा टॉक्सिन उत्पन्न की जाती है एस्परजिलस द्वारा उत्पन्न की जाती है। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, इसमें निम्न में से कौन सा बैक्टीरिया अल्फा टॉक्सिन बनाते हैं? तो ये क्लोस्ट्रीडियम प्रिफ्रेंजियस है। दोस्तों 127 नंबर के क्वेश्चन में नाइट्रोजन का आकलन केल्डोल और केरियस विधि द्वारा किया जाता है। अगले क्वेश्चन में जेल का उदाहरण मक्खन है। सूक्ष्म जीव जो बियर और वाइन के निर्माण में के उत्तर, उत्तरदायी है वो सेकेरोमाइसिस सेरेवेसिस है और इसका अंतिम उत्पाद एथेनॉल होता है। निम्नलिखित में से कोजी किण्वन किसके किसका किसका होता है? तो इसका सही आंसर सोयाबीन है। सो इकतीस नंबर का जो क्वेश्चन है दोस्तों, इसमें जीडीपी जीटीपी जो पूछा है वो दो है। अब देखते हैं इसका आंसर और क्या होता है। वैसे दो इसका सही आंसर है। एग्री एग्रीकस बायोस्पोरस जो है वो एक खाद्य पदार्थ है, आमतौर पर सोकराट कद्दू से तैयार किया जाता है। कैप्टाफोल एक फफूंदनाशी होता है। निम्नलिखित में से विटामिन, निम्नलिखित विटामिन में से कौन सा एक प्रतिस्राव, प्रतिरक्तस्रावी है? तो ये विटामिन के है। एंजाइम की सामान्य क्रियाविधि दोस्तों ये सक्रियण ऊर्जा को कम कर कार्य करता है। मानव शरीर में मिथाइल और इथाइल अल्कोहल का विसरण अपचयन से होता है। वसीय अम्लों का ऑक्सीकरण अल्फा और बीटा ऑक्सीकरण द्वारा होता है। वर्गीकरण की पांच जीव जगत पद्धतियों में विषाणु, वायरोइड्स और लाइकेन नहीं है। दोस्तों 140 नंबर का जो सही आंसर है वो सेकंड आंसर है। और दोस्तों जो कच्चे अंडा है उसके सफेद हिस्से को खाने से बायोटिन की कमी होती है। 142 नंबर का जो क्वेश्चन है उसमें कैटफिश का वैज्ञानिक नाम पूछा है, तो इसका वैज्ञानिक नाम लेबियोरोइटा है।
एक नंबर का क्वेश्चन का सही उत्तर फ़र्स्ट है। एक नंबर के सही क्वेश्चन का सही उत्तर सेकंड है। प्राकेंद्रिकी के बारे में क्या सत्य नहीं है तो इसका सही आंसर फ़र्स्ट है। एक नंबर का जो क्वेश्चन है दोस्तों, इसका सही आंसर सेकंड है। और एक नंबर के क्वेश्चन उत्तक संवर्धन, इसका सही आंसर थर्ड है। बीटीजी विस के बारे में क्या सत्य है तो पहला कथन सत्य है। आमाशय का प्रोटीनली एंजाइम पेप्सिन होता है दोस्तों इसका। और जो लास्ट क्वेश्चन है कि श्वसन सबस्ट्रेट हो तो श्वसन गुणांक कितना होता है तो एक से कम होता है ये। तो इस इस प्रकार से ये इस पेपर की संपूर्ण Answer Key है, सभी क्वेश्चनों की Answer Key है। इसमें क्वेश्चन में अगर आप देखोगे तो इसमें तीन चार क्वेश्चन ऐसे हैं जो डिलीट हो सकते हैं। अब देखते हैं, वैसे इस Answer Key को बनाने में पूर्णतः सावधानी बरती गई है, फिर भी अगर किसी दोस्त को किसी क्वेश्चन में कोई आपत्ति है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। दोस्तों, अब नेक्स्ट बात करते हैं कि इस पेपर की कट ऑफ़ क्या रहने वाली है। तो दोस्तों, जैसे विशेषज्ञों के अनुसार अगर बात करें तो इस पेपर की कट ऑफ़ बहुत कम जाने वाली है। दोस्तों, ये पेपर थोड़ा टफ पेपर था, इस कारण से इस पेपर की कट ऑफ़ कम जाने वाली है। देखा जाए तो जनरल की कट ऑफ़ 50 से 55 परसेंट के मध्य रहेगी और वैसे ही ओबीसी की कट ऑफ़ 50 परसेंट के आसपास रहेगी। इसमें एस सी की कट ऑफ़ 40 से 45 परसेंट रहेगी। दोस्तों, ये कट ऑफ़ लिस्ट जो है वो विशेषज्ञों के अनुसार बनाई गई है, तो most trusted cut off list आप लोग इसको कह सकते हो। फिर देखते हैं आरपीएससी का रिज़ल्ट जो आने वाला है, अगले महीने तक इसका रिज़ल्ट आ जाएगा। देखते हैं उसके अनुसार क्या कट ऑफ़ आती है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। धन्यवाद।